Hello everyone, welcome to our YouTube channel. So my dear friends, यहाँ पे आप सबके लिए आज मैं एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूँ और आज का जो अपडेट है that is regarding shorthand test for junior scale stenographer and personal assistant and stenotypist. तो जिन भी बच्चों ने notification number four five six seven two thousand twenty and one two of two thousand one two three of two thousand twenty one इसके लिए जो stenographer, personal assistant और स्टेनोटाइपिस्ट के लिए अप्लाई किया था, तो उनका जो टाइपिंग टेस्ट था वो ऑलरेडी हो चुका है। अब उनका shorthand test होने वाला है। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़ क्या है, आपका shorthand test जो होगा ये होगा आपका नाइलिट ओल्ड एयरपोर्ट रोड रंगरेट बडगाम में, और ये होगा फॉर कश्मीरी बेस्ड कैंडिडेट्स के लिए, जो कि होगा twenty eight twelve two thousand twenty one से, यानी कि अट्ठाईस दिसंबर से आपका जो shorthand test होगा वो स्टार्ट होगा यहाँ पे। अभी आपको मैं बताऊंगा नीचे जिनका नाम आया है बच्चों का, ये नोटिफिकेशन जो है आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसका मैं पीडीएफ आपको अपने टेलीग्राम पेज पे भी प्रोवाइड करूंगा, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा ये। सो यहाँ पे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनका हमें नीचे दिया गया है, वो हम एनेक्सर ए के अंदर पढ़ेंगे कौन कौन से बच्चे हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कि जो shorthand test होगा आपका, उसके जो एडमिट कार्ड्स हैं वो आपके twenty three twelve two thousand twenty one onwards से आपके स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि आपके एडमिट कार्ड्स तकरीबन तकरीबन यहाँ पे आ चुके होंगे। आप चेक करना वेबसाइट पे, तो वहाँ वहाँ से आप एडमिट कार्ड्स जो हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। And the next point is the candidates will not be permitted entry in the type test without admit card. यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड के बगैर एंट्री नहीं होगी, आप सबको पता है। और यहाँ पे आपका वैलिड फोटो आइडेंटिटी होना चाहिए, जैसे यहाँ पे दिए गए हैं एडमिट एडमिट कार्ड के साथ साथ आधार, वोटर आईडी होना चाहिए या ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है आप यहाँ पे ले सकते हैं, जो वैलिड प्रूफ होंगे, ठीक है। अब जो कैंडिडेट्स यहाँ पे <clears throat> नाम नीचे दिए गए हैं, अगर उनमें से कोई भी बच्चा गिल्टी पाया गया जो अपियर होगा फॉर shorthand test, अब उनमें से अगर कोई भी बच्चा यहाँ पे गिल्टी पाया गया किसी भी वजह से, तो उसके अगेंस्ट क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन होगा अंडर लॉ। यहाँ पे चीज़ें दी गई हैं, ये आप देख सकते हो। एंड नेक्स्ट पॉइंट इज़, यहाँ पे जो कैंडिडेट्स हैं जो अपियर हो रहे हैं shorthand test के लिए, they shall be provisional and subject to fulfilment of eligibility जो यहाँ पे दी गई थी प्रेस्क्राइब्ड फॉर द पोस्ट। अब यहाँ पे आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या याद रखना है, अगर किसी भी कैंडिडेट का, कोई भी candidate who fails to appear in the shorthand test, जो shorthand test में अपियर नहीं होता है, तो यहाँ पे वो उसके बाद अलाउ नहीं किया जाएगा और ना ही उसका कोई सप्लीमेंट्री shorthand test होगा। ये आप पहले ही जान के रखिए, नोट करके रखिए ये चीज़, बाद में कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा आपका, ठीक है। तो आपको अपने कंसर्न डेट पे जाना है और यहाँ पे नीचे लैब दिया गया है कौन सी लैब में आपका टेस्ट होगा, तो फिलहाल ये जो है नोटिफिकेशन ये कश्मीरी बच्चों के लिए फॉर कश्मीर डिवीजन और जम्मू डिवीजन के लिए अलग से नोटिस निकल के आएगा, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे लास्ट पॉइंट जो कहा गया है, the candidates who qualified shorthand test, जो भी बच्चा यहाँ पे क्वालिफाई करेगा shorthand test वही फिर होगा considered for the CBT written test के लिए। तो जो बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई करेंगे shorthand test, that is ये आपका मैंडेटरी है, आपका shorthand test मैंडेटरी है, यहाँ ये आपको डेफिनेटली क्वालिफाई करना है। तो जो भी बच्चे यहाँ क्वालिफाई करते हैं वही बच्चे फिर रिटन टेस्ट के लिए जो है कंसिडर किए जाएंगे। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर है ना। तो अब जो भी बच्चे यहाँ पे, मैंने आपको पहले भी बोला कि जम्मू ये जम्मू डिवीज़न के लिए बाद में सेपरेटली नोट्स आएगा, लेकिन ये नोटिस जो है आज की ये है फॉर कश्मीर डिवीज़न ओनली, ठीक है। अब यहाँ पे आप सारी चीज़ें खुद भी पढ़ सकते हो। ये जो लिस्ट हमारे पास आप देख सकते हैं, एनेक्सर ए के अंदर हमें दिया गया है list of candidates who had qualified the typing test and are called for shorthand test. तो यहाँ पे जैसे मैं पहला नाम यहाँ पे पढ़ रहा हूँ, आबिदा फारूक, फारूक अहमद भट्ट, यहाँ पे इनका एप्लीकेशन आईडी भी दिया गया है। तो इनका जो है प्रेफेब लैब में इनका एग्जाम होगा, नाइलिट बैच बी वन है इनका, रिपोर्टिंग टाइम नाइन थर्टी है और इनका जो टेस्ट टाइम है that is ten A M, test date है twenty eight twelve two thousand twenty one. तो इसी तरह से बाकी बच्चे भी अपना देख सकते हैं किस लैब में है और आपका रिपोर्टिंग टाइम और आपका बैच, ठीक है, बैच नंबर क्या है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो अगर आप देखो ये बहुत बड़ी नोटिफिकेशन है, यहाँ पे सारे नाम तो मैं पढ़ ही नहीं सकता। तो अगर आप लास्ट तक देखोगे तकरीबन इन्होंने यहाँ पे this is page 181 of 182, तो ऑलरेडी हमारे पास जो दो पेजेस थे वो पहले वाले पेजेस थे जिनमें नाम नहीं थे। तो तकरीबन यहाँ पे इन्होंने आई थिंक 3000 बच्चे जो हैं यहाँ पे क्वालिफाई कर चुके हैं टाइपिंग टेस्ट। तो इसका मतलब आपका shorthand test होगा, फिर shorthand test में आप जो क्वालिफाई करेगा वही बच्चे सिलेक्ट होंगे रिटन टेस्ट के लिए, और फाइनल आपको रिटन टेस्ट क्वालिफाई करना है तो उसके बाद आपकी पोस्टिंग हो जाएगी। तो यहाँ तक सारी चीज़ें समझ आई ना। तो आई होप ये पूरा वीडियो जो है आपको समझ आया होगा, पूरा डिस्क्रिप्शन जो भी मैंने यहाँ पे चीज़ें बोली वो आपको अच्छे से समझ आई होंगी और आपको वीडियो जो है बहुत ही पसंद आएगा। तो वीडियो को एक बार ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thank you for watching this video.